नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं sunday special वीडियो के बारे में, जिसमें आज हम आपसे बात करेंगे आप ही के ज़रिए कुछ पूछे गए ऐसे इंपॉर्टेंट सवाल जिनके लिए काफ़ी लोगों ने ये सारे सवाल किए हैं और इनका जवाब आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि crypto में आप ट्रेडिंग करते हैं और crypto की जो बारीकियां हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती हैं। तो इस वीडियो में सारे क्वेश्चंस मैं लाइन से लेकर चलूँगा, लेकिन अगर कहीं बीच में आपको लगता है कि नहीं बस अब हम ये वीडियो देख चुके हैं, बस अब अब आगे दूसरी वीडियो देखना चाहते हैं, तो जाकर लास्ट का पार्ट ज़रूर देख लीजिए। हम टाइम स्टैम्प दे देंगे ताकि लास्ट के पार्ट, क्योंकि सब के लिए इंपॉर्टेंट है, जिन लोगों ने ये वीडियो खोली है उन सब के लिए इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम आपसे बात करने वाले हैं आपके पूछे गए कुछ सवाल के बारे में और उनके जवाब देंगे, क्योंकि ये सवाल काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। जो पहला सवाल है वो है शुभदीप लई का, शायद दो नाम एक साथ मिलाकर लिखे हुए हैं। तो इनका क्वेश्चन है, भैया first of thank you so much, मुझे आप दे रहे हैं तो मैं भी आपको देता हूँ thank you so much return में। My question is that who does decide the price of the newly listed coin, either developer और either exchange? If exchange do by the virtual of virtue of the basis, यानी कि क्या रीज़न होता है, कैसे किसी कॉइन के प्राइस डिसाइड किए जाते हैं तब जब वो नया लॉन्च होता है, जब वो नया लिस्ट होता है। इसके पीछे वैसे तो कोई एक खास रीज़न नहीं है, कोई नियम नहीं है, लेकिन जो अब तक हमने अपने एक्सपीरियंस से अनुभव किया है उसमें ये होता है जो उसकी सप्लाई होती है। अब जैसे आ, बात करें अगर बिटकॉइन की, तो बिटकॉइन की सप्लाई कम है इसलिए उसका प्राइस ज़्यादा है। अब बात करें कोई ऐसे कॉइन की जो आप देखते हैं जिसकी सप्लाई क्वाड्रिलियन है, कई कई तो ऐसे भी आजकल हम देख रहे हैं जिसकी 500 क्वाड्रिलियन है, मतलब इतनी ज़्यादा सप्लाई की पूछिए मत। तो उन सब का प्राइस भी उसी हिसाब से होता है, मतलब penta zero penta zero penta zero, फिर नंबर शुरू है, मतलब इतना लंबा ज़ीरो के बाद नंबर शुरू है। तो ये सब कैसे होता है, जब उसकी सप्लाई इतनी ज़्यादा होती है, उसकी टोटल सप्लाई ज़्यादा होती है, इस पर डिपेंड होता है उसका प्राइस स्टार्टिंग में केवल। लेकिन जैसे ही वो मार्केट में आता है और उसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है तो उस डिमांड के हिसाब से उसका प्राइस फिर बढ़ने लगता है। सपोज़ आप एक बिलियन के जितनी भी टोटल सप्लाई वाले जो भी कॉइन्स लॉन्च होती हैं, Binance की हम एग्जांपल ले लेते हैं, तो Binance पर जिनकी एवरेज सप्लाई एक बिलियन है तो उनका जो प्राइस एवरेज डाला जाता है टेन सेंट की इनिशियल प्राइस होता है। जब वो लिस्ट होगा तो टेन सेंट से होगा, लेकिन जैसे ही लिस्ट होता है वो तुरंत एक डॉलर भाग जाता है, तो वहीं से ही उसका प्राइस शुरू हो जाता है। टेन सेंट तो बस शुरुआत हुई है, उस प्राइस में शायद ही कोई बाय कर सकता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ, और नेक्स्ट सवाल जो है वो सुनील कटवाले जी का है। उन्होंने लिखा है, भैया crypto कौन सी ऐप में सेफ तरीके से रखूं, रखी जा सकती है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि यूट्यूबर बोलते हैं कि एक्सचेंज पे crypto मत रखो, प्लीज़ रिप्लाई।
देखिए, एक्सचेंज पे crypto रखना वो एक मैटर है कि एक्सचेंज पर रखने से अच्छा है कि आप अपने हार्डवेयर वैलेट में रखें या कोई सॉफ्टवेयर वैलेट भी है तो वो डिसेंट्रलाइज हो। ये एक बेसिक लैंग्वेज लोग यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर समस्या तब खड़ी होती है जब हम बिगिनर हैं और हम अपना बिटकॉइन या इथेरियम या कोई भी बड़ा कॉइन एक जगह से दूसरी जगह जब मूव करते हैं और उसमें एक भी छोटी सी एरर हो जाती है तो टोटल crypto हमारा लॉस हो जाता है। तो हमारी तरफ से सिर्फ यही रिकमेंड है, अगर आप नए हैं तो कोई भी एक्सपेरिमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। एक्सचेंज जो भी अगर आप यूज़ कर रहे हैं टॉप फाइव में अगर वो एक्सचेंज है तो सब के सब ट्रस्टेबल है। अब देखिए, भरोसे की बात किया जाए तो भरोसा तो हमारा खुद का नहीं है कि हम नेक्स्ट वीडियो कल बना पाएंगे या नहीं। तो अब इतना जब आप रिस्क ले ही रहे हैं, crypto में एंटर कर दिए हैं, crypto में कदम ले रख दिए हैं, तो ठीक है, अभी एक लेवल तक, अब जैसे आपका पोर्टफोलियो का एक लेवल तक है तब तक आप एक्सचेंज पर ट्रस्ट कर सकते हैं अगर वो टॉप फाइव में है तो। और बाकी जब आपको बिल्कुल लगता है कि नहीं नहीं मुझे एकदम सेफ सिक्योर जाना है तो हार्डवेयर वैलेट को यूज़ किया जाता है, लेकिन आप हार्डवेयर वैलेट को फ्रीक्वेंटली यूज़ करना सीख लीजिए। पहले शुरुआत में बिल्कुल सौ पचास डॉलर का crypto भेज के देखिए, जब आप इजीली भेज लेते हैं तब फिर बड़ा crypto भेजिए। ये तरीका आप अपना सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सवाल की तरफ, और नेक्स्ट सवाल जो किया है वो है आ, मिर्ज़ा अफजल बेग, इन्होंने किया है और इनका कहना ये है, अजय भाई some of YouTuber are telling that WazirX burn event is fake, it's just a fake hype on WazirX coin. He is also said that WazirX coin may be down till 56। अब डाउन होगा या wrx burn इवेंट, इन दोनों पर हम आ जाते हैं। सबसे पहले तो बर्न इवेंट के बारे में कई बार हमने वीडियो में बताया है और आज फिर से बता देते हैं। बर्न इवेंट होना है, जुलाई में मोस्टली होता है, पिछले कई सालों में जुलाई में हुआ है, लेकिन इस बार का रीज़न बर्न को पोस्टपोन या थोड़ा सा आगे बढ़ाने का ये है कि अभी मार्केट डाउन में है। बर्न का फ़ायदा ये होता है कि मोस्टली उस कॉइन का प्राइस को एकदम से जंप देना, और जंप यहाँ पर कैसे दी जाती है, उसको बर्न करके उसके जो सप्लाई है उसको कम करके उस सप्लाई को डेड एड्रेस पर भेज देते हैं, जिससे कि उसकी सप्लाई कम होती है और उसका प्राइस बढ़ जाता है। बर्न क्या है इसके बारे में अगर जानना है तो वीडियो यहाँ पर आ रही है। और बर्न के बारे में जो wrx की बात है वो फेक नहीं है, वो है एक्चुअल। बस यही है कि जो भी एक्सचेंज ओनर हैं, चाहे वो bnb की बात करें या wrx की बात करें या कोई और कॉइन जिसका बर्न इस मंथ आता है, वो सब इसीलिए पोस्टपोन किए जा रहे हैं, एक्सचेंज के ओनर पोस्टपोन कर रहे हैं क्योंकि अभी मार्केट ज़्यादा डिप में है, मार्केट हमेशा डाउन ट्रेंड में जा रही है, तो इस कारण से इसको पोस्टपोन किया जा रहा है ताकि आपको आउटपुट मैक्सिमम दिया जा सके जब भी बर्न हो। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट सवाल की तरफ, और नेक्स्ट सवाल में पूछा गया है आ, मुकेश प्रसाद जी हैं जिन्होंने पूछा है, thank you thank you Ajay, you are really clear और mind un many unasked question, can you also please mention how we can purchase new listing.
Like can not see those coin on Binance WazirX and coin D C X. यानी आपका कहना ये है कि जब कभी भी कोई नए कॉइन हम सुनते हैं कहीं से कि ये नया कॉइन लिस्ट हो रहा है और वो हमको नहीं मिलता है Binance WazirX coin D C X पर, तो वो कॉइन हम कहाँ से बाय कर सकते हैं। तो उसके लिए एक हमने काफ़ी समय पहले आपके लिए एक वीडियो बना रही थी जो यहाँ पर आ रही है, बिल्कुल क्लियर अच्छे से उसमें ये हमने बताया कैसे उन कॉइन को बाय कर सकते हैं। लेकिन अब आपको पहले ये मैं बता दूं, क्योंकि अभी मार्केट डाउन चल रही है, तो हो सके जितने भी मीम कॉइन नए नए आ रहे हैं, जो बिल्कुल नए नए मीम कॉइन आ रहे हैं, मेरी लैंग्वेज को समझिए, जो नए मीम कॉइन आ रहे हैं उनको ख़रीदने से थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, क्योंकि अभी मार्केट डाउन है। और अभी हो सके तो वो जो टॉप फाइव हैं, टॉप टेन है, टॉप ट्वेंटी है, उनमें रहिए। बाकी आपका फिर भी मन कर रहा है तो आप ख़रीद सकते हैं। वीडियो यहाँ पर है, बिल्कुल क्लियर अच्छे से उसमें बताया गया कैसे आपको आ, उस सभी कॉइन को ख़रीद सकते हैं। तो अब जो मेरा लास्ट सवाल है, जो लास्ट सवाल जिसके लिए हमने आपको बोला था कि लास्ट सवाल ज़रूर देखिएगा, उसको ज़रा ध्यान से सुनिए। क्या उस सवाल में मैं आपको बताना चाहता हूँ, उसके जवाब में क्या बताना चाहता हूँ। ये साइड में हमारी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है इसको ध्यान से सुनिए। इसमें ये लगभग हमारी सभी वीडियो में इस तरीके के कमेंट्स आते हैं। तो यहाँ पर इस कमेंट्स में कहा क्या जाता है आप समझिए। यहाँ पे ये लिखा है कि मैं crypto में इन्वेस्ट करना चाहती थी और मैंने बहुत सारे रिसर्च किया, कई बार लॉस किया, लेकिन उसके बाद फिर मुझे मेरा समय खुल गया और मैंने इनको देखा और इनको देखने के बाद मेरा चार हज़ार डॉलर, दस हज़ार डॉलर रिटर्न आने लगा। तो ये सब पूरी कहानी लिखते हैं और कम से कम इसके दस पंद्रह ग्रुप होते हैं, दस पंद्रह लोग होते हैं। मुझे लगता है मोस्टली ये बोट होते हैं, बोट यानी कि ऑटोमेटिक मैसेज आने का एक सिस्टम होता है, शायद वही है और मेक श्योर वही होगा। लेकिन अब इसके साथ होता क्या है, अब ये इस तरीके से जब चालीस पचास मैसेज ये लोग कर देते हैं तो उसके बाद नीचे यहाँ पर अब हमारे जो इंडियन लोग हैं वो मैसेज करते हैं। तो अभी फ़िलहाल जो इंडियन लोग का मैसेज है वो तो एक कंप्लेन है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। लेकिन उस कंप्लेन के बाद नीचे देखिए इन्होंने क्या लिखा है, make a note my trader Kelvin, यानी कि आप जो मेरे ऊपर कैल्विन जो जिन्होंने नंबर दिया है उसका नंबर नोट कीजिए और उनसे कांटेक्ट कीजिए। अच्छा, यहाँ पर जो मनीष दहिया जी हैं जिन्होंने मुझे कल मैसेज किया था और उनका साथ दिक्कत ये आई, इन्होंने लिखा है कि अजय तुम्हारी वजह से मेरा तीन हज़ार डॉलर का नुकसान हुआ है। नुकसान का मतलब ये कि इन्होंने आ, किसी यानी कि टेलीग्राम जो ग्रुप है टेलीग्राम, उस टेलीग्राम पर आ, कई सारे हमारे नाम से चैनल बने हुए हैं जो कि फ़ेक हैं और उनमें से आप लोग जब टेलीग्राम पर सर्च करते हैं everything hindi तो कई सारे सब्सक्राइबर वाले चैनल आते हैं। आपको लगता है कि ये सब्सक्राइबर ज़्यादा है और इस पर फटाक से आप ज्वाइन करते हैं और देखते हैं पूरी रेगुलर अपडेट है तो आपको भी लगता है बिल्कुल रियल है, कोई दिक्कत नहीं। अब उसमें ज्वाइन करने के बाद अब आपके मैसेज पर वो क्लिक कर कर आपको पर्सनल चैट करना शुरू करता है और कैसे हो, कैसा चल रहा है, कितना लगाया, कैसा, आप भी बताते हैं नॉर्मल। दो एक दिन के बाद वो आपसे बोलता है कि आईडीओ एक आया है, ज्वाइन करोगे क्या?
तो आप भी लगता है कि भाई अब मुझे ज्वाइन करना चाहिए, तो बोलते हैं लेकिन उसमें खैर इस तरीके की कहानी चलती है, कोई लंबी चीज़ नहीं, आप सब जानते हैं, सब लोग इस ट्रैप को जानते हैं कैसे। तो इस तरीके के लोग जो जो मनीष दहिया जी हैं, इस तरीके के लोग फंस जाते हैं उसमें, उनको बिलीव हो जाता है कि नहीं ये सामने से everything hindi के जो अजय हैं वही हैं। तो वो लोग अब इन्होंने तीन हज़ार डॉलर लिखा है, जो भी इन्होंने दिया हो आप यही जानते हैं, मुझे नहीं पता। तो खैर तो इस तरीके का इन्होंने ट्रांसफ़र किया जो कि बहुत ज़्यादा गलत किया, क्योंकि अब इतनी बड़ी रकम है, तीस तीन हज़ार डॉलर एक बड़ी रकम है, उसको भेजने से पहले क्या एक बार आपने मेरे से फ़ोन से बात करनी, यानी जो भी स्कैमर है उससे फ़ोन से बात करना ज़रूरी नहीं समझा, या आपके पास हमारा ईमेल एड्रेस है और ईमेल एड्रेस पर है, कमेंट में भी बोलते हैं कि अजय तुम तीन हज़ार डॉलर जो मांग रहे हो उसको कब वापस करोगे, कुछ भी इस तरीके का मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट करते तो आपका शायद ये पैसा बच जाता। और इस तरीके से कई सारे लोग करते हैं। अभी जो मैं क्लिप चला देता हूँ, ये क्लिप सुनिए, इस क्लिप में क्या मैं बता रहा हूँ क्या हुआ। बिल्कुल सही कहा।
बिल्कुल तो सर एटलीस्ट आप ये करो ना पड़ताल करो जाँच करो उसको तुम ये कराओ ना सर तो मेरा पैसा मैं ये नहीं बोलता कि मेरा पूरा पैसा आ जाएगा।
नहीं देखो देखो मे, मेरी बात सुनो, मैं आ, आ, हाँ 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 मेरी अब बात सुनो।
सर मेरा थोड़ा बहुत तो आएगा जो मैं यूज़ कर सकूँगा कभी।
ठीक ठीक है, अच्छा ठीक है, अब हमारी बात सुनो। देखो आपने अगर हमारे पहले से चैनल देखते होंगे तो हाँ आवाज़ आ रही हमारी?
हेलो। सर आवाज़ कर रही है आपकी।
अच्छा अब अभी आवाज़ आ रही?
हाँ आ रही है आ रही है।
अच्छा हम हम ये कह रहे हैं अगर आप हमारा पहले से चैनल देखते हैं तो चैनल पर कई बार हमने ये बताया है कि काफ़ी लोग फ्रॉड करते हैं हमारे चैनल के नाम से आईडी बना के, लोगों से बात करते हैं, लोगों से पैसा।
हाँ हाँ। हाँ।
एक रिसेंटली मेकरानी है, मेकरानी उनका नाम पूरा है, मैं नहीं लेना चाहता हूँ क्योंकि उन्होंने बोला था मेरी आइडेंटिटी को पब्लिक ना किया जाए। तो एक मेकरानी साहब हैं, उनके साथ दिक्कत ये हुई कि उन्होंने भी इसी तरीके का सेम टेलीग्राम से लोगों लोग उन्होंने कांटेक्ट किया, टेलीग्राम के स्कैमर ने उनसे कांटेक्ट किया और उनको लगा कि मैं अपने चार हज़ार टी आर एक्स और शायद कुछ कुछ यू एस डी टी उन्होंने उसको भेज दिया। उसके बाद उन्होंने मेरे मैसेजेस में गालियाँ लिखना शुरू की, जो कि गालियाँ क्या होता है, यूट्यूब उस वर्ड्स को ब्लॉक कर देता है। तो वो सारे मैसेज डिलीट होने लगे और उसके बाद जब वो नॉर्मल ठंडे होकर उन्होंने लिखा तो वो सारे मैसेज मुझे पहुँचे। तुरंत हमने उनसे फ़ोन से बात करी और तो इस तरीके की फ़ोन से बात हुई और उसके बाद फिर उनको समझ में आया कि नहीं, जो जिससे भी हम बात कर रहे हैं वो ओरिजिनल है और जिससे मैंने पैसा भेज दिया वो स्कैमर था। तो इस तरीके की चीज़ मैक्सिमम लोगों के साथ हो रही है और हमारे नाम से लोगों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। बस यही सोच रहे थे किसी तरीके से मेरा पैसा वापस आ जाए, क्योंकि इनका पैसा इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और हर एक के लिए आज की तारीख में जब मार्केट डाउन है तो पैसा लोगों के लिए डबल इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, कभी भी कोई ऐसा काम मत कीजिए, किसी के भी नाम से कोई भी पैसा मत भेजिए, आपका कोई भी बेनिफिट नहीं करा सकता है सिवाय आपके, आप खुद अपना बेनिफिट करा सकते हैं। अब बात करते हैं टेलीग्राम की। तो टेलीग्राम के लिए मैं आपसे सीधे सवाल ये करना चाहता हूँ कि क्या टेलीग्राम की ज़रूरत है हमको?
क्योंकि टेलीग्राम पर जो अपडेट के लिए लोग रखते हैं मोस्टली सिग्नल के लिए रखते हैं, और मेरा मानना ये है कि हम खुद आपको इतना सक्षम बना देंगे लर्निंग के ज़रिए, अपनी वीडियोस के ज़रिए, कि आप खुद इतना ज़्यादा प्रेडिक्ट कर सकते हैं, इतना आसानी से एनालिसिस कर सकते हैं कि जिससे कोई भी स-, अ, कोई भी आपको कॉल की ज़रूरत नहीं है। मोस्टली टेलीग्राम की ज़रूरत होती है कॉल के लिए, तो कॉल आपको कोई ज़रूरत नहीं, कॉल मतलब, अ, कौन सा कॉइन कब बाय करना है, कब सेल करना है। तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से इतना ज़्यादा सिखा दूंगा कि कभी भी आपको कोई भी किसी पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं, कम से कम इस टेलीग्राम के सिग्नल पर तो नहीं, जहां से हर दिन किसी नए का नुकसान हो रहा है। तो मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ, क्यों ना अपना टेलीग्राम ग्रुप मैं डिलीट करूँ और हमेशा के लिए टेलीग्राम से अलविदा ले लिया जाए। तो इस वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। और मेरा पूरा मन है कि टेलीग्राम ग्रुप का कोई मतलब नहीं है, बिल्कुल मतलब नहीं है कि, अ, मतलब लोगों का नुकसान हो रहा है। मैक्सिमम 99% लोगों का नुकसान टेलीग्राम से ही हो रहा है, बाकी और से तरीक़ों से भी हो रहा है, लेकिन मैक्सिमम 99% अ, लोगों का नुकसान हो रहा है। स्कैमर सेम हमारे नाम से चैनल बनाते हैं, जिससे कि जो नया आदमी है वो नहीं पहचान पाता है। तो दोस्तों ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.